स्वागत है आपका Business Talks की इस वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं different models of supply chain. इससे पहले हमने एक वीडियो supply chain के बारे में बनाई थी जिसमें आपको supply chain की कंप्लीट इंफॉर्मेशन दी गई थी। इस वीडियो को देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पिछली वीडियो जरूर देखें ताकि इस वीडियो को समझने में आपको आसानी हो। सबसे पहले समझते हैं इन मॉडल का पर्पस क्या होता है। पहला पर्पस है कॉस्ट को कम करना, दूसरा पर्पस है इन्वेंट्री को कंट्रोल करना, इन्वेंट्री की शॉर्टेज या एक्सेस इन्वेंट्री से बचना, एफिशिएंसी को बढ़ाना ताकि सारे रिसोर्सेज अच्छे से यूज हो पाए, डिमांड को पूरा करना और डिमांड के हिसाब से रिस्पॉन्ड कर पाना। तो अब एक एक करके इन supply chain models को समझते हैं। पहला मॉडल है Continous Flow Model. जैसा आपको नाम से पता लग रहा है, यह मॉडल वह कंपनीज यूज करती है जिनका प्रोडक्शन कंटिन्यूअसली लगातार चलता रहता है। उनके सारे प्रोडक्ट्स एक जैसे ही होते हैं, जैसे स्मार्टफोन्स और पैक्ड फूड। यहाँ पर फोकस प्रोडक्शन लाइन पर करा जाता है ताकि रिसोर्सेज और टाइम कम से कम वेस्ट हो। यहाँ पर प्रोडक्शन लाइन को अलग-अलग यूनिट्स जैसे प्रोसेसिंग, डिस्ट्रीब्यूटिंग और पैकेजिंग जैसी यूनिट्स में डिवाइड करा जाता है और प्रोडक्शन को बैचेज में करा जाता है। Continous Flow Model को यूज करना तभी पॉसिबल है जब प्रोडक्ट की डिमांड प्रेडिक्टिव हो। Continous Flow Model के लिए हमारे पास सेल्स इंफॉर्मेशन और इन्वेंट्री इंफॉर्मेशन होनी जरूरी है ताकि हमें पता लग सके कि हमारे पास कितनी इन्वेंट्री पड़ी है और हमें कितना प्रोडक्शन करने की जरूरत है। इस मॉडल को हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं मैगी की मैन्युफैक्चरिंग से। सबसे पहले मैगी के रॉ मटेरियल जैसे आटा और मैदा और स्पाइसेस को प्रोसेसिंग यूनिट में भेजा जाता है। प्रोसेसिंग यूनिट में आटे से मैगी नूडल्स बना दिए जाते हैं और डिफरेंट स्पाइसेस को मिक्स करके मैगी मसाला बना दिया जाता है। फिर मैगी को कन्वेयर बेल्ट के थ्रू पैकेजिंग यूनिट पे भेजा जाता है। वहां मैगी और मसाले को एक साथ पैक कर दिया जाता है। आप हर बार मैगी टेस्ट करिए और आपको हर बार मैगी का सेम ही टेस्ट मिलेगा। यह अच्छा एग्जाम्पल है Continous Flow Model का। अगला मॉडल है Fast Chain Model. यह मॉडल वह कंपनीज यूज करती है जिन्हें एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट कम टाइम के लिए बनाना पड़ता है। बेसिकली वह इंडस्ट्रीज जिनके प्रोडक्ट्स काफी ट्रेंडी होते हैं, जैसे fashion industry. Fashion time to time change होता रहता है और कंपनीज को अपनी प्रोडक्शन लाइन फैशन के हिसाब से चेंज करनी पड़ती है। इसलिए कंपनीज को अपनी प्रोडक्शन लाइन में थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी रखनी पड़ती है ताकि वह आसानी से चेंज कर पाए। इन इंडस्ट्रीज में फ्यूचर डिमांड काफी अनप्रिडिक्टेबल होती है। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। ज़ारा आज एक काफी फेमस ब्रांड है। जैसे ही कोई नया ट्रेंड आता है, जैसे हाल ही में बूटकट और बेल बॉटम पैंट दोबारा से फैशन में आ गई है और नैरो पैंट कहीं पीछे रह गई है। जैसे ही ज़ारा ने यह ट्रेंड कैच किया, उनके डिजाइनर्स ने नए डिजाइन बनाए, फिर उन्हें अपने मॉडल्स पे ट्राई करवाया। उसके बाद कुछ डिजाइन्स अप्रूव हुए जिनकी ट्रेनिंग उनके वर्कर्स को दी गई उनको बनाने के लिए। फिर प्रोडक्शन लाइन में नेसेसरी चेंजेस करे गए और फिर यह पैंट्स मास प्रोडक्शन पे बनाई जाती है। तो ये एक अच्छा एग्जाम्पल था Fast Chain Model का। अगला मॉडल है एफिशिएंट supply chain model. यह मॉडल वह इंडस्ट्रीज यूज करती है जिनमें काफी टफ कंपटीशन होता है और कंपनीज प्रॉफिट के लिए अपने प्राइस को नहीं बढ़ा सकती। तो कंपनीज की कोशिश रहती है कि वह प्रॉफिट के लिए अपनी कॉस्ट को कम कर दे। तो इस मॉडल के थ्रू कंपनीज की कोशिश रहती है कि वह प्रोडक्ट की कॉस्ट काफी कम कर दे, रिसोर्सेज का अच्छे से यूटिलाइजेशन करे और कम टाइम में प्रोडक्ट बना पाए। यह मॉडल बेसिकली सप्लीमेंट करता है Continous Flow Model को और Fast Chain Model को, ताकि उन्हीं एग्जिस्टिंग मॉडल को और अच्छे से यूज कर पाए। हमारा अगला मॉडल है Flexible Model. कई ऐसे प्रोडक्ट्स भी होते हैं जिनके एक सीजन में तो काफी हैवी डिमांड होती है, पर दूसरे सीजन में बिल्कुल लो डिमांड होती है, जैसे आइसक्रीम। ऐसी सिचुएशन में कंपनीज Flexible Model को एडॉप्ट करती है ताकि डिमांड बढ़ने पर कंपनी रिस्पॉन्ड कर पाए और डिमांड को पूरा कर पाए। के लिए कंपनीज हमेशा अपने पास एक्सेस कैपेसिटी बना के रखती है। लो डिमांड के केस में कंपनीज अपनी कई यूनिट्स को बंद कर देती है और एक ही यूनिट में काम करती है। वहीं ज्यादा डिमांड होने पर कंपनीज अपनी सारी एक्सेस कैपेसिटी को यूज करती है और फुल प्रोडक्शन करती है। Flexible Model जब भी यूज कर सकते हैं जब आपकी डिमांड प्रेडिक्टिव हो। यह मॉडल Continous Flow Model के काफी सिमिलर है, बस season to season demand product की वेरी करती है। अगला मॉडल है Agile Model. यह मॉडल वह कंपनीज यूज करती है जिनका हर एक सिंगल प्रोडक्ट अपने दूसरे प्रोडक्ट से डिफरेंट होता है। हर एक प्रोडक्ट को कस्टमर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाया जाता है और काफी स्टेप्स में मशीन की जगह क्राफ्टमैन का यूज किया जाता है। ऐसे प्रोडक्ट्स की डिमांड काफी अनप्रिडिक्टेबल होती है, इसलिए यह प्रोडक्ट जब भी बनाए जाते हैं जब कस्टमर ऑर्डर प्लेस कर दे। इससे एक बेनिफिट यह होता है कि कंपनीज एक्सेस इन्वेंट्री से बच जाती है। इस मॉडल का एक अच्छा एग्जाम्पल है रोल्स रॉयस की मैन्युफैक्चरिंग। हर रोल्स रॉयस गाड़ी अपने आप में एक अलग गाड़ी होती है। कस्टमर हजारों कलर कॉम्बिनेशन में से एक कलर कॉम्बिनेशन चुनता है और अपने हिसाब से इंटीरियर और दूसरी रिक्वायरमेंट बता सकता है। फिर कस्टमर की रिक्वायरमेंट को देखते हुए वह गाड़ी बनाई जाती है। गाड़ी का इंटीरियर एक क्राफ्टमैन के द्वारा अलग से बनाया जाता है और रोल्स रॉयस एक टाइम पे एक ही गाड़ी बनाती है। तो यह एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है Agile Model का। हमारा छठा और आखिरी मॉडल है Custom Configeration Model. यह एक हाइब्रिड मॉडल है Agile Model और Continous Flow Model का। यहाँ पर प्रोडक्ट का मास प्रोडक्शन भी किया जाता है और कस्टमर की चॉइस के हिसाब से भी प्रोडक्ट बनाया जाता है। प्री बुकिंग जैसे कॉन्सेप्ट इसी मॉडल में आते हैं। प्री बुकिंग के थ्रू कंपनी को कस्टमर का रिस्पॉन्स पता लग जाता है और उसी रिस्पॉन्स को देखते हुए कंपनी अपना आगे का प्रोडक्शन कैरी ऑन करती है। एक नॉर्मल कार मैन्युफैक्चरिंग इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है, जहां कस्टमर अपने हिसाब से कार का कलर और मॉडल चुन सकता है। शुरू में सारी कार्स एक ही प्रोसेस के थ्रू जाती है, पर प्रोडक्शन के एंड में कार्स को उनके कलर्स और मॉडल के हिसाब से अलग-अलग डिवाइड कर दिया जाता है और डिलीवरी के टाइम कस्टमर चाहे तो उसमें कई चीजें एड ऑन करा सकता है। तो यह एक एग्जाम्पल था Custom Configeration Model का। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। मिलेंगे आपसे एक अगली ही ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ।